हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे IRFC के शेयर प्राइस पे। फ्रेंड्स, स्टॉक में आपको गिरावट देखने को मिल रही है। गिरावट के रीजन आई थिंक आपको पता ही होगा, लेकिन कुछ अपडेट ऐसी हैं जिसके बेस पे आज स्टॉक रिएक्शन दिखा सकता है। कैसा पॉजिटिव या नेगेटिव, ये तो हम आगे वीडियो में समझेंगे। वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है अगर आपने इसमें इन्वेस्टमेंट कर रखे या फिर आप करना चाहते हो तो वीडियो को पूरा जरूर देखना। आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स आपसे एक ही रिक्वेस्ट है, अगर फर्स्ट टाइम चैनल पर विजिट करते हो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑन कर लेना, ताकि जब भी मैं जो वीडियो अपलोड करूँ उसकी नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। आज हो सकता है कि मार्केट में थोड़ा बहुत पॉजिटिव मूवमेंट आपको देखने को मिल जाए, तो स्टॉक में भी आपको पॉजिटिव मूवमेंट देखने को मिलने वाला है, क्योंकि जो अमित शाह का बयान है ना, उससे थोड़ा सा पॉजिटिव माहौल बन सकता है। क्योंकि अभी आप सभी को पता ही है कि इलेक्शन की वजह से मार्केट पे प्रेशर आपको देखने को मिल रहा है, क्योंकि अगर गवर्नमेंट चेंज हो गई तो भाई फिर मार्केट में आपको अच्छी खासी गिरावट देखने को मिलेगी। लेकिन अगर गवर्नमेंट वही रही जो चली हुई है तो भाई पॉजिटिविटी, अच्छा पॉजिटिव रिएक्शन दिखने को मिल सकता है। यहीं पे कल अमित शाह का बयान आया था कि उन्होंने बयान दिया कि 4 जून को मतगणना है, उससे पहले पहले आप स्टॉक मार्केट में बाई कर लो। उनके कहने का मतलब यह है कि भाई हम फिर से आने वाले हैं, वो तो आने वाला टाइम ही बताएगा कि भाई कौन जीतेगा कौन हारेगा, उस पर हम कुछ नहीं कह सकते। लेकिन मार्केट में अगर गवर्नमेंट वही आई तो पॉजिटिव माहौल देखने को मिलेगा, अगर भाई गवर्नमेंट चेंज होगी तो भाई मार्केट में गिरावट आपको देखने को मिल सकती है। उससे पहले आपको क्या करना है, अभी 4 जून का टाइम है, उससे पहले मार्केट में और करेक्शन आपको देखने को मिल सकते हैं, स्टॉक में भी और करेक्शन देखने को मिल सकती है। आपको अगर ये स्टॉक 116 पे मिलता है तो आप यहाँ पे कुछ क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो। और जब भी मार्केट गिरता है तो उसे एक आप पॉजिटिव वे में लिया करें, नेगेटिव में नहीं, क्योंकि अच्छे स्टॉक आपको कम प्राइस में मिल जाते हैं। जैसे कि मार्च में आपने देखा होगा भाई ये स्टॉक काफ़ी डाउन आ गया था और फिर इसने 25 से 30% के करीब के रिटर्न भी दिए हैं। तो डीप में आप बाई करते हो तो अच्छे रिटर्न मिलने के चांस रहते हैं। अब समझते हैं कि कौन-कौन से लेवल इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। यहाँ पे पहला जो ये स्टॉक सपोर्ट लेगा, अगर नीचे के प्रेशर हमें देखने को मिला 134 का, उसके बाद 116 का, जहाँ पे मैं आपको कुछ क्वांटिटी अपने पोर्टफोलियो में ऐड करने की सलाह दे रही हूँ। अगर इसका भी ब्रेकडाउन कर देगा तो नेक्स्ट रहेगा 104 का। यहाँ पे आप कुछ और क्वांटिटी ऐड कर सकते हैं, लेकिन 116 के करीब का ये लेवल सही है, यहाँ से आप अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर सकते हो क्वांटिटी। ऊपर के लेवल में जो टारगेट रहेगा 163 का, और उसके बाद ये 193 तक जाता हुआ नजर आ सकता है पॉजिटिव अपडेट के साथ। आपको क्या लगता है इस स्टॉक में कैसा मूवमेंट आपको देखने को मिलेगा? क्या ये 116 तक आएगा या नहीं आएगा? मेरे अकॉर्डिंग तो आएगा, आप भी comment करके बताना कि आएगा या नहीं आएगा।
तो फ्रेंड्स ये थी वीडियो और इस वीडियो का motive only for education purpose है। मैं किसी को पर्सनल रिकमेंड नहीं करती कि आप स्टॉक में बाई करो, सेल करो या होल्ड करो।